एलएलबी की छात्रा ने नौचंदी थाने में रेप का मुकदमा दर्ज कराया है। आरोपी पर जाति छिपाकर धोखे से शादी करने और दो लाख की रकम हड़पने और ब्लैकमेल करने का भी आरोप लगाया है। पुलिस आरोपी की तलाश कर रही है।
नौचंदी निवासी छात्रा ने बताया कि वर्ष 2015 में सीपीएमटी की कोचिंग के दौरान पवन कुमार से उसका परिचय हुआ। आरोपी पवन ने जाति बदलकर उसके साथ परिचय बढ़ाया और खुद को भी सीपीएमटी की कोचिंग का छात्र बताया। छात्रा ने बताया कि चयन सीपीएमटी में नहीं हुआ तो उसने एलएलबी में एडमिशन ले लिया। इस दौरान पवन और उसकी दो बहनों कविता और बबीता ने शादी के लिए दबाव बनाया, एक दस्तावेज पर साइन कराए और शादी करा ली। इसके बाद पवन ने धोखे से करीब दो लाख रुपए की एफडी हड़प ली। कुछ फोटो और कॉल रिकॉर्डिंग को सार्वजनिक करने की धमकी देकर पवन अब ब्लैकमेल कर रहा है और लगातार मानसिक उत्पीड़न कर रहा है। छात्रा ने इस मामले में नौचंदी थाने में तहरीर दी। इसके बाद पुलिस ने पवन, कविता और बबीता के खिलाफ मुकदमा दर्ज किया है। आरोपी की तलाश की जा रही है।
थाना नौचंदी में 24 तारीख को 24 नवंबर को एक अभियोग पंजीकृत किया गया। तहरीर में अंकित किया गया था कि जाति को छिपाकर लड़की से शादी किया गया और उसका उद्देश्य ये था कि उसकी जो प्रॉपर्टी है उसको किसी तरीके से अपने कब्जे में लेने का। इसके संदर्भ में समुचित धाराओं में अभियोग पंजीकृत किया गया है। तथ्यों की छानबीन की जा रही है। तथ्यों के परिप्रेक्ष्य में निष्पक्ष एवं आवश्यक विधिक कार्रवाई सुनिश्चित की जा रही है।